हिम्मत के पास हमेशा एक तर्क होता है और डर के पास भी हमेशा एक तर्क होता है। जिसका तर्क जीतता है वो जीत जाता है। तो आपकी हिम्मत के पास तर्क तो है। तर्क क्या है? कि डर से मुक्ति चाहिए। डर से मुक्ति चाहिए, इस तर्क के साथ हिम्मत करते हो आगे बढ़ने की। लेकिन बंधनों के पास भी खूब तर्क होते हैं। वो तर्क क्या है, उसकी चर्चा करो। पार की बहुत समझ नहीं भी हो तो भी कम से कम इस लोक के ही तर्क ठीक से लगाओ। जो चाहिए उसके विपरीत को पकड़े रहोगे तो संसार में भी कुछ नहीं मिलता, कहीं और क्या मिलेगा। तुम्हारी जिंदगी में ही डर भरा हुआ है ना। डर से जब कहते हो मुक्ति चाहिए तो यही कह रहे हो कि जैसी जिंदगी चल रही है वैसी नहीं चाहिए। दोहराओ मेरे साथ, डर कहाँ मौजूद है?
दिमाग।
रसोई के किसी डब्बे में रखा हुआ है, दालान के किसी गमले में रखा हुआ है, बैंक खाते में रखा हुआ है, जेब में रखा हुआ है। डर कहाँ है? जिंदगी में डर है ना। ये जो प्रतिदिन जीवन जी रहे हो यही डर से लथपथ है ना। तो जब कहते हो डर हटाना है तो डर माने क्या? डर कोई वस्तु है कि हटा दोगे? सांस सांस में डर है, विचार विचार में डर है, धड़कन में डर है, सपनों में डर है, रिश्तों में डर है, कर्मों में डर है। डर यही मौजूद है ना। या डर सिर्फ कोई सिद्धांत है, कोई एब्स्ट्रैक्शन है? डर क्या है? तुम्हारी जीती जागती हकीकत या कोई किताबी सिद्धांत?
जीती जागती हकीकत है ना? वो इतनी जीती जागती है जैसे कोई इंसान। इंसान को कहते हो ना, ये ज़िंदा है तो डर भी उसी तरह से ज़िंदा है। इंसान का चेहरा देखा है कभी? तो क्या तुमने डर का चेहरा नहीं देखा? जैसे इंसान का चेहरा जानते हो, वैसे ही क्या तुम डर का चेहरा नहीं जानते? और अगर नहीं जानते डर का चेहरा तो किसी की शक्ल देखते ही कैसे कह देते हो, ये तो डरा हुआ है। जैसे इंसानों के पास चेहरे होते हैं, डर भी उसी तरह ज़िंदा है और डर के पास भी डर की आवाज़ सुनी है? डर की आँखें देखी हैं? डर की धड़कनें कैसी होती हैं? डर के गाल और कान कैसे हो जाते हैं? तो डर कोई बात है या हमारी तरह आदमजात है? तो तुमने डर को कभी टाइप करते नहीं देखा, तुमने डर को चलते नहीं देखा। डर जब खा रहा होता है तो उसे क्या अनुभव हो रहा होता है? फीका बेस्वाद। खाना अंदर चला जाए, पेट में पचे नहीं, है ना? तो डर माने जीता जागता जीवन। अब तुम कहते हो डर हटाना है, तो डर हटाने का जमीनी मतलब क्या हुआ? सीधी साधी हकीकत क्या हुई डर हटाने की?
वो जीवन।
जीवन शैली अपनी जीवन ही बदलना
जीवन ही बदलना है। डर और कहीं है ही नहीं। डर कहीं और होता तो हम कहते जीवन जैसा चल रहा है उसको चलने दो और डर हटा दो। पर डर तो ऐसा है जैसे इस रूमाल में कपास। डर ऐसा है जैसे इस रूमाल में कॉटन फाइबर। डर ऐसा भी नहीं है कि जैसे इस रूमाल पर पानी की छींट पड़ गई हो या जरा सा तेल गिर गया हो। अगर यह है हमारा जीवन तो डर है इसका रेशा। यहाँ तक हम साथ हैं। अब हम कहते हैं डर हटाना है तो क्या हटाएँ? हमें इसमें से कपास हटाना है तो क्या हटाएँ?
रेशा रेशा।
पूरा ही हटाना पड़ेगा ना। पर मांग हमारी क्या है? जीवन तो बचा रहे, डर हट जाए। हम कहते हैं जीवन तो बढ़िया है, बस डर हटाना है। अगर जीवन डर से उत्प्रोत है तो जीवन बढ़िया कैसे है बताना? दो तरफे बात करोगे तो बात बनेगी कैसे?
अगर जीवन डर से इतना लिप्त है तो जीवन बढ़िया कैसे है? मैं बताता हूँ बढ़िया कैसे है। डर है तो यहाँ रेशे रेशे में, पर दिखाई रेशे रेशे में नहीं पड़ता। डर है तो सांस सांस में, पर 24 घंटे उसकी प्रतीति, अनुभव नहीं होता उसका। अनुभव कितनी बार होता है वो? अनुभव वो उतना ही ज़्यादा होता है जितनी ज़्यादा आपकी संवेदनशीलता है। है तो 24 घंटे, पर आपको हो सकता है दिन में पता चलता हो कभी 15 मिनट, कभी आधे घंटे, कभी दो घंटे। आप ये तो नहीं कहते कि आप 24 घंटे डर में हो, है ना? हम क्यों नहीं कहते कि हम 24 घंटे डर में हैं? क्योंकि आत्मज्ञान नहीं है, हम स्वयं से ही संपर्क में नहीं है, हमें अपने ही मन का कुछ पता नहीं। तो हम जब डरे भी होते हैं तो हमें यह भ्रम हो जाता है कि यह डर थोड़े ही है, इसका नाम है महत्वाकांक्षा, इसका नाम है प्रेम, इसका नाम है दायित्व, कर्तव्य, इसका कुछ नाम है, इसका कुछ नाम है। हम इतनी गहराई से अपने मन के संपर्क में ही नहीं है कि हमें पता हो कि हम जिस अवस्था में जी रहे हैं उसका और कोई नाम उचित ही नहीं है, उसका तो निरंतर एक ही नाम होना चाहिए, डर। हम कब मानते हैं हार करके कि हम डरे हुए हैं? जब इस बात को अस्वीकार करना एकदम ही असंभव हो जाता है कि तुम डरे हो। छोटा मोटा डर हो, तुमने गौर किया है, कोई बोलता है डर क्यों रहे हो, तुम तत्काल जवाब क्या दोगे? डर कौन रहा है? ऐसी ही है ना हमारी वृत्ति। डर अहंकार का यथार्थ है, पर अहंकार को बड़ा अपमान देता है। अहंकार अपने यथार्थ से ही अपमानित अनुभव करता है। जी वो रहा है डर में ही, अहम जी तो रहा है डर में ही, पर कोई आके बोल भर दे कि तू डर में है तो उसे बड़ा बुरा लगता है। वो मानता कब है आखिरकार हार करके कि वो डरा हुआ है?
चारों खाने चित्त
जब बिल्कुल चारों खाने चित्त हो जाए, जब डर इतना बढ़ जाए कि चक्कर ही आ जाए, एंबुलेंस बुलानी पड़े, तब मानेगा कि डर है। या कि फिर बड़े स्पष्ट और प्रत्यक्ष लक्षण सामने आ जाए, जैसा अभी कहा कि नाक लाल हो रही है, कान लाल हो रहे हैं, हाथ कांप रहे हैं, आवाज लड़खड़ा रही है, कदम लड़खड़ा रहे हैं, तब मानेगा कि डर है। अब इतने स्पष्ट और प्रत्यक्ष लक्षण सदा तो आते नहीं। डर रहता लगातार है, पर वो भीतर भीतर बना रहता है, अदृश्य।
तो हमें छूट मिल जाती है इस झूठ में जीने की कि हम डरे हुए।
नहीं।
तो फिर हमारी अपने विषय में धारणा ये होती है कि हम 24 घंटा नहीं डरते, हम तो दिन में बस एक घंटा डरते हैं।
एक बार डरते हैं।
इस छूट से, इस झूठ से ये प्रश्न आता है फिर कि आचार्य जी पूरा रुमाल नहीं बदलना है, रुमाल में जरा सा दाग लग गया है एक कोने में, बस उसको साफ करना है। चौबीसों घंटे का जीवन नहीं बदलना है, बस वो एक घंटा हटा दीजिए जो डर से पूरित है, बाकी तो मेरा जीवन ठीक ही चल रहा है। चूंकि वो ठीक ही चल रहा है इसीलिए मुझे उससे बड़ा मोह है। आपने कहा ना कि जीवन के प्रति मोह आ जाता है। जीवन के प्रति मोह इसीलिए आ जाता है क्योंकि जीवन क्या है, कैसा चल रहा है, उसका यथार्थ क्या है, हम उसके प्रति सजग संवेदनशील ही नहीं है। काश कि हम जान पाते कि रेशे रेशे में डर है। फिर हम नहीं कहते कि हमें इसका कुछ हिस्सा बचाना है या इसका बड़ा हिस्सा बचाना है। फिर हम कहते कुछ भी अगर बचा तो डर ही बचेगा, पूरा हटाइए। समझ रहे हैं बात को? अब दिक्कत यह है कि आंशिक रूप से कुछ बदला जा नहीं सकता। बदलेगा तो पूरा बदलेगा, नहीं तो आधा हटाने से क्या लाभ। डर समझ लीजिए ऐसा जैसे शरीर के भीतर कैंसर, आधी कैंसरस कोशिकाएं हटा दें और आधी छोड़ दें तो कैसा रहेगा? रेडिएशन से इलाज हो रहा हो आपका या कीमोथेरेपी से हो रहा हो, और कहा जाए कि आधी हटा देते हैं आधी छोड़ देते हैं तो कैसा रहेगा? अच्छा, कहा जाए चलिए दो तिहाई हटा देते हैं एक तिहाई छोड़ देते हैं तो कैसा रहेगा? अच्छा, कहा जाए सारी हटा देते हैं एक सेल छोड़ देते हैं कैंसर की तो कैसा रहेगा? कैसा रहेगा?
दोबारा आ जाएगा।
पर हम तो ये कहते हैं कि जितनी कैंसर की सेल है सब रहने दो, बस उसमें से एक हटा दो। यहां पर नौबत यह है कि एक भी बची रह गई तो मर्ज पूरा ही बचा रह गया। और हम एक को बचाने की नहीं, हम तो कहते हैं बस एक हटा दो जो परेशान कर रही है, बाकी अभी पता नहीं चल रही ना। जब तक बात छुपी छुपी है तब तक छुपी ही रहने दो। इलाज भी हमें सिर्फ तभी चाहिए जब मर्ज लाइलाज हो जाए। इलाज हमको तब चाहिए जब मर्ज लाइलाज हो जाए। अब इलाज होगा कैसे?
हम्म? कैसे होगा? जहाँ तुमको दिख गया कि गड़बड़ है, वहाँ तो गड़बड़ से ज़्यादा गनीमत है, क्योंकि आपने उंगली रख दी कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ है। मैं बार बार आगाह करता हूँ, वहाँ देखो जहाँ तुम्हें अभी गड़बड़ दिखाई नहीं दे रही, असली गड़बड़ वहीं पर है। छल और भ्रम और माया जहाँ पकड़ में आ गए, वहाँ से हट गए। अब वो तुम्हारा बहुत नुकसान नहीं कर सकते। वो सबसे ज़्यादा घातक वहाँ पर हैं जहाँ वो दिखाई ही नहीं दे रहे, जहाँ लग रहा है कि सब कुशल मंगल है। जहाँ तुम कह रहे हो कि मुझे तो जीवन से बड़ा मोह है, किससे मोह है? किससे कर रहे हो मोह? तुम समझ ही नहीं पा रहे कि जो चीज़ तुमको परेशान कर रही है और जिसको तुम मोह दे रहे हो, ये दोनों अलग अलग नहीं हैं। व्यर्थ विभाजन कर रखा है आपने। आप कहते हैं मेरे जीवन के दो हिस्से हैं, एक अच्छा एक बुरा। बुरा वाला हटा दो, अच्छा वाला छोड़ दो। आप देख ही नहीं पा रहे कि अच्छा और बुरा संयुक्त हैं, एक हैं। शरीर के दो हाथों की तरह हैं, सिक्के के दो पहलुओं की तरह हैं, दोनों एक साथ हैं। बुरे के प्रति तो आप फिर भी थोड़ी सतर्कता रख लेते हैं क्योंकि वो बुरा है। अच्छे को तो दरवाज़ा खोल करके घर में बुलाते हैं, बैठाते हैं, चाय पानी पिलाते हैं। बुरे के खिलाफ तो सतर्क रहते हैं, अच्छे को तो अंदर बुला लेते हैं। और बुरा फिर जाएगा नहीं, क्योंकि बुरा जब जाने लगता है तो उसका तो अच्छे से चोली दामन का साथ है। तो बुरा जब रवाना होने लगता है तो अपने साथ किसको ले जाने लगता है? अच्छे को भी। जब अच्छे को ले जाने लगता है तो वो होता है जो अभी आपने कहा, क्या? कि मुझे मोह आता है कि कहीं जीवन ही समाप्त ना हो जाए। जीवन माने क्या? जैसे जी रहे हो वही है जीवन। कैसे पता तुमको कि और कोई विकल्प नहीं है? अच्छा बताओ तो।
इतना आत्मविश्वास कैसे है कि जैसे हम जी रहे हैं यही जीवन है, इसके अलावा कुछ हो ही नहीं सकता।
किसी ने आज तक विकल्प दिया ही नहीं ना।
नहीं इसमें आचार्य एक एक मतलब मन में सवाल ये आता है कि अगर इसके अलावा भी कुछ और भी है तो उसके लिए भी तो मतलब जीवित होना तो ज़रूरी है।
तुम्हें कैसे पता कि तुम्हारा शरीर तुम्हारे विचारों पर चल रहा है? तुम्हें कैसे पता कि तुम्हारी वैचारिक मृत्यु तुम्हारी शारीरिक मृत्यु भी हो जाएगी? शरीर हमसे कहीं ज़्यादा समझदार है। दिमाग जितनी करतूतें करता रहता है, शरीर को कभी करते देखा है? शरीर के पास अपना एक अनुशासन है। तुम्हारे दिमाग में चल रहे होते हैं भूचाल, शरीर में भी आ जाते हैं। यहाँ पर कितने भी भूचाल चल रहे हो, आँख दो ही रहती हैं। या ऐसा होता है कि टपक के नाक के नीचे आ गई कि भूचाल आया था तो जरा हिल गई हैं। तुम्हारी वैचारिक उथल पुथल तुम्हारे शरीर को नहीं मार देगी भाई। और ये गनीमत की बात है, राहत की बात है। तुम्हें क्यों लग रहा है कि अहम की मृत्यु जीव की मृत्यु के बराबर ही है? क्यों लग रहा है ऐसा? और अगर अहम की मृत्यु जीव के मृत्यु के बराबर ही है तो फिर तो संतों को, अवतारों को, पीरों, पैगंबरों को जीवित ही नहीं बचना चाहिए था। जैसे ही उनका अहम गया, उनका निधन हो जाना चाहिए था। ऐसा हुआ क्या? पर अहम की यही तो बात है, उसका तो नाम ही है अहम। वो कहता है हमारे बिना दुनिया क्या, शरीर क्या, परमात्मा क्या, विश्व के केंद्र पर हम ही तो बैठे हैं। अगर हम नहीं तो समूचा संसार नहीं। ये तो आपने छोटी बात कह दी कि अहम मरेगा तो कहीं शारीरिक मौत ही ना हो जाए। बहुतों को तो पूरा भरोसा होगा कि जिस दिन उनकी मृत्यु होगी उस दिन परमात्मा भी मरी जाएगा। यहाँ वो गए, ऊपर से परमात्मा मर के टपका पटाख नीचे। कह रहे असली चीज तो हम है, जब हम नहीं बचे तो फिर अब क्या बचेगा।
जब तुम सो जाते हो तो तुम्हारे ये विचार इत्यादि बचते हैं क्या? जितनी भी अभी तुम बातें कह रहे हो, ये तुमको रात के तीन बजे, चार बजे याद रहती हैं, जब खर्राटे बिल्कुल चल रहे होते हैं? याद रहती हैं क्या बेटा? जब नहीं याद रहती हैं तो क्या मर जाते हो? या शरीर और ज़्यादा सुकून से जीता है? तुम जब अपने वैचारिक उपद्रव हटा देते हो तो शरीर मर जाता है या राहत अनुभव करता है? पर देखो, अहम कि जैसा जीवन नहीं जी रहे हैं, जैसा जीवन जी रहे हैं, अगर वैसा नहीं जिया तो कहीं मौत ही ना हो जाए। क्यों हो जाएगी मौत? ये बात तुमको तुम्हारे दिल ने बोली, जिगर ने बोली, फेफड़े ने बोली, किडनी ने बोली, किसने बोली? आंतों ने बोली। प्रकृति की बड़ी कृपा है कि फेफड़ों को इस उपद्रव से कोई लेना ही देना नहीं, या लेना देना है भी तो जरा कम। तुम दाएँ जाओ, बाएँ जाओ, आगे बढ़ो, पीछे जाओ, ऊपर जाओ, नीचे जाओ, दुख में रहो, सुख में रहो, फेफड़े अपना काम करते रहते हैं। हाँ, उन्हें ज़्यादा परेशान करते हो तो कभी थोड़ा ज़्यादा जल्दी जल्दी, कभी थोड़ा धीरे धीरे, लेकिन वो इतनी परवाह नहीं करते हैं मस्तिष्क की और विचारों की कि विचारों के अनुरूप काम करें। तुम जब चिल्ला चिल्ला के भी बोल रहे होते हो कि मर जाऊँगा मर जाऊँगा, तो भी तुम्हारा हृदय धड़क ही रहा होता है, खून पंप कर रहा होता है। वो नहीं ख्याल कर रहा कि तुम क्या दावे कर रहे हो। हम जिसको जीवन बोलते हैं वो अहम मात्र है और अहम ही अपने आप को जीवन बोलता है। यह मान्यता रखना कि अहम अगर गया तो जीवन ही चला जाएगा, कोई बुद्धिमानी नहीं। पचासों तरह के जीवन संभव हैं और तुम्हारा अधिकार है उन पर। संभव मात्र नहीं है, आप अधिकारी हो उनके। और आप अगर अपने आप को वंचित कर रहे हो उन सब जीवनों से, तो अपने प्रति अन्याय कर रहे हो, जन्म को अकारथ कर रहे हो।
एक प्रकार के ढर्रे में अपने आप को कैद करके रखना किसी भी तरह के बोध का सूचक नहीं है। और खतरा उसमें यह है कि ढर्रा जितने दिन चलेगा, उतना ज़्यादा आपको ये यकीन आता जाएगा कि इसी ढर्रे का ही तो नाम ज़िंदगी है, ये ढर्रा टूटा नहीं कि ज़िंदगी ही खत्म हो जाएगी।